तो यहाँ पे मैं शाम से vlog स्टार्ट कर रही हूँ और मैं बनाऊँगी मटर पनीर की सब्ज़ी। तो उसके लिए प्याज और टमाटर भून के रखे हुए मैंने और ये फिर पीस लिए, ठंडे हो गए थे जब। और आरती आई थी अभी तो ये सब्ज़ी और रोटी वो खाने के लिए लाए थे रास्ते में, पर खाई नहीं थी तो बचा हुआ था। और ये लेके आई थी लड्डू दो डब्बे में और ये थे रसगुल्ले। तो आरती लेके आई थी ये सब। अभी आई थी आरती शाम के टाइम साढ़े चार बजे के करीब। तो फिर चाय पानी पिया, बस फिर खाना बनाने लगी। तो वीडियो ज़्यादा शूट नहीं कर पाई मैं। और ये सब्ज़ी बन भी गई थी, मैंने वीडियो नहीं शूट किया। ये आधों ने खाना खा भी लिया था तब की है। तो मैंने सब्ज़ी बनाई थी पनीर, मटर पनीर की रायता और पूड़ी निकाली थी, कुछ रोटी बनाई थी। और यहाँ पे खाना पीना खाने के बाद बाहर गए थे तो ये पेस्ट्री लेके आए थे, दोनों पेस्ट्री खा रहे हैं। संजीव भी और राजा भी उधर आरती बैठी, ज्योति मम्मी लेटी हुई है, ये मोनू बैठा। तो ये सब शाम को आए थे, लेकिन मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई थी, काम में लगी हुई थी। और फिर बैठ भी गए थे, बातें करने लगे, वीडियो बनाना ध्यान नहीं रहा। और फिर ये अगले दिन का शाम का क्लिप है। और आज भी मेहमान आए हुए थे तो आज मेरे पापा और भाई वगैरह आए हुए थे पापा से मिलने, पापा का पता लेने। तो वो सब आए हुए थे, तब भी मैंने कोई वीडियो नहीं शूट किया था। तो यहाँ भी मैं खाना बना रही थी शाम के टाइम। तो दोनों गैस पे कढ़ाई रख रखी थी, एक पे बना रही थी आलू गोभी मटर की सब्ज़ी और एक में बना रही थी पनीर की। तो आज खाली पनीर बनाऊंगी, कल मटर पनीर बनाया था तो उन्होंने कहा कि आज पनीर पनीर बना लेना, मटर मत डालना। तो उसी के लिए मैंने आलू गोभी वाली तो लोहे वाली कढ़ाई में छोंकूंगी, तो उधर भी रख रखा था। तैयारी सारी कर ली थी, काट पीट ली थी सब्ज़ी और बस मैं यहाँ पे बना रही थी। तो और इस टाइम पे पापा ऊपर लेटे हुए थे, बैठे बैठे थक गए थे गाड़ी में सब पूरे दिन। तो यहाँ थोड़ी देर बैठे, चाय पानी पिया पापा के पास, फिर ऊपर चले गए थे, थोड़ी देर लेट गए। और भाई और गए गंगा पे कि थोड़ी देर टहल आते हैं, पूरे दिन बैठे बैठे लंबे सफ़र में थक तो जाते ही हैं बैठे बैठे, तो वो वहाँ गए। और मेरा वीडियो बनाने का बिल्कुल भी टाइम भी नहीं लगा और किसी को बोलना भी ध्यान नहीं रहा कि वीडियो बना लो। और इधर संजय कुछ पापा के लिए पानी गर्म कर रहे थे अंदर केटली में, और मैं अपना खाना बना रही थी। वो गए थे गंगा पे थोड़ी देर घूमने की, थोड़ी देर हम गंगा पे बैठे आते हैं, घूमे आते हैं। सुबह से बैठे बैठे थक गए थे, तो मैंने कहा चलो तुम घूमे आओ, तब तक मैं खाना बना लेती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं सब्ज़ी छोंक दी आलू गोभी मटर वाली, तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
और मटर मम्मी ने घर से ही दी थी। घर मटर आई हुई थी, भाभी के घर से, उनके वहाँ मटर बोती हैं तो वहाँ से आई हुई थी। मम्मी ने एक पन्नी भर के दे दी थी, करी रखी हुई है तो ये जा रहे हैं तो ले जाएँगे। तो खेत की तोड़ी हुई मटर थी ताज़ी, अच्छी थी, मीठी मीठी। अब तो जैसे पकी हुई मटर आने लगी, मटर का सीज़न जाने लगा, तो वो खेत की ताज़ी तोड़ी हुई थी तो मीठी थी। और इधर मेरी प्याज लहसुन भुन गया था तो मैंने इसमें टमाटर और मसाले डाल दिए थे। कल पहले मैंने पीस, पहले भून के बनाए थे, प्याज लहसुन टमाटर सब भुनना था, फिर पीसा था। और आज कच्ची प्याज पीस ली थी मैंने, कच्ची लहसुन और टमाटर कद्दूकस कर लिए थे। आज वैसे नहीं किए थे। एक बार इस सब्ज़ी को उसको अच्छे से मतलब वो पलट देती हूँ, क्योंकि सूखी बना रही हूँ ना तो लगने का डर रहता है, तो इसलिए अलटनी पलटनी पड़ती है बीच में। और फिर धीमी गैस करके ढक दूँगी और थोड़ी सी कसी हुई मेथी डाल देती हूँ ऊपर से। और अब इसे ढक के मंदी आँच कर देती हूँ। मंदी में लगती भी कम है, बीच में चलानी तो पड़ती है। और इधर मैं बात कर रही थी, मम्मी और बैठे थे तो इनसे बात भी कर रही थी और अपना खाने में भी लगी हुई थी अपने शाम के। जल्दी से मैंने कहा बना लेती हूँ, फिर वो आ जाएँगे तो साथ साथ खा लेंगे, क्योंकि सुबह चले होंगे तभी खाना खा के चले होंगे। आए तो चार साढ़े चार बजे थे, तो मैंने कहा भूख लगी हुई तो उन्होंने उस टाइम मना कर दिया, बस चाय वाय पी, नमकीन बिस्किट। तो मैंने कहा भूख लग रही होगी तो जल्दी से बना लेते हैं। इसमें मैंने मलाई डाल दी थी दूध में, जो ताज़ी दूध की थी आज की, वही उतार के और मिक्स कर दी थी अच्छे से फेंट के। फिर जब तक वो आए थे मेरा खाना बन गया था। रोटी मैंने गल गल सेक दी थी साथ साथ, और सब्जी वब्जी सब बना के रख लिया था, रायता सब्जी वगैरह ये सब बन गया था। वो आए थे करीब सात बजे से घूम के, तो फिर साथ साथ उन्होंने खाना खा लिया था सबने जल्दी से ही। तब तक बना के और अपना सारे बर्तन भी बहुत हो जाते हैं, जैसे तैयारी करो खाने के, काटने पीटने के सब बर्तन हो जाते हैं। तो मैं तब तक वे बर्तन वर्तन धो के सारा अपना गैस वैस साफ़ करके पूरा एक बार किचन समेट लेती हूँ। फिर रोटी बनाने के बाद फिर दोबारा से साफ़ करती हूँ। एक बार सब्ज़ी वगैरह बना के साफ़ कर लेती हूँ सारा। और मैं तो सोच रही थी कि वीडियो बना लूँगी, मेरा vlog भी बन जाएगा, लेकिन बस बिल्कुल दिमाग से उतर गया। जब सब बैठते थे बिल्कुल बनाना ही भूल जाती थी, बात में लग जाते थे।
और बिल्कुल बनाना ही भूल जाती थी। यहाँ पे आलू गोभी मटर की सब्ज़ी बन चुकी है तो मैं भगोने में निकाल देती हूँ, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में काली हो जाती है तो मैं बना तो लेती हूँ, फिर निकाल लेती हूँ कि थोड़ी देर में भी खाएँगे तो काली नहीं पड़ेगी। और गर्म भी करनी हो तो भगोने में गर्म भी हो जाती है एलुमिनियम वाले में तो इसलिए मैं खाली कर लेती हूँ। लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी टेस्टी बनती है, पर ज़्यादा देर नहीं छोड़ते साथ साथ खानी होती है तो इसी में खा लेते हैं, थोड़ा टाइम लगता है तो मैं निकाल देती हूँ। और बस यहाँ पे सब्ज़ी बन के होगी तैयार। मैंने इसमें धनिया डाल दिया और उसे झाँप के रख देते हैं और इसमें भी हरा धनिया डाल दिया, ये भी हमारी सब्ज़ी बन गई। तो अभी मैं वीडियो एडिट कर रही थी, बना हुआ तो ये तीन दिन से है, लेकिन बिल्कुल टाइम ही नहीं लगा था एडिट करने का, वॉइस ओवर करने का। तो बस अभी मैं कर रही थी, अभी रात का टाइम हो रखा है दस बजे के करीब, तो अभी खाना पीना हमारा हो गया था, तो मैंने सोचा वीडियो एडिट कर लेती हूँ, वॉइस भी कर लेती हूँ, कल डाल देंगे vlog, तो दिन में तो टाइम नहीं लगता। और अभी मेरी छोटे वाली ननद आई हुई है आरती, और उसका बेटा, उनके हस्बैंड भी आए थे, वो छोड़ के चले गए पापा को मिल के। और मेरे पापा और भाई भी आए थे पापा को देखने, तो वो भी आके चले गए। और मैं vlog में नहीं दिखा पाई थी आपको, टाइम ही नहीं लगा था, बिल्कुल बिजी हो गए थे सबके आने पे। और बस अभी वैसे खाने पीने का थोड़ा सा वीडियो शूट किया था, वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे vlog नहीं बना पाई थी दिखा के। और अभी हम ऊपर आए थे तो हमारे पतिदेव भी इधर खाना खा रहे थे वो, और मैं वीडियो शूट कर रही थी ना, वीडियो में वॉइस कर रही थी। अभी आए थे वो तो मैं उनका खाना लेके ऊपर ही आ गई थी। मैंने कहा तब तक मैं अपने वीडियो का भी काम कर लूँगी। और वो मिठाई खा रहे थे, मैं भी खा रही थी, चलो आप भी आ जाओ मिठाई खाने के लिए। मेरे भाई लेके आए थे तो थोड़ी सी बची हुई थी तो वही खा रहे थे ये खाने के साथ। मेरे को बोले कि तू भी खा ले, मैंने कहा लाओ दे दो एक पीस। तो इसी के साथ आज के वीडियो का एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना। मिलेंगे एक अच्छे से vlog के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।